हालो, आम हिमान्शु और वेलकम बाक टू चटर पटर उन ट्विटर बॉलिवूड की पंगा कुईन आए दिन विवादों में घेरी रहती है अब बात अगर कंगना की हो और वो ट्विटर पर किसी दिन ट्रेंड ना करें तो बात कुछ हजम नहीं होती है अब आज ही ले लीजे, आज सुबे से ही ट्विटर पर दिलजीत वासिस कंगना और दिलजीत दिस्ट्रोइस कंगना रनोट ट्रेंड कर रहा है अब आखिर ऐसा क्यूं हो रहा है और क्या है इसकी वज़ा चलिए आपको थोड़ा डीटेल में बताते हैं दरसल हाल ही में कंगना ने किसान अंदोलन में शामिल हुई दादी उर्फ महिंदर कौर को बिल्किस बानों समझ लिया था जिनोंने शाहीन बाग में प्रदर्शन किया था अब इतनी बड़ी गलती कंगना ने की थी तो उन्हें खामियाजा तो भोगतना ही था कंगना ने इधर महिंदर कौर उर्फ दादी को बिल्किस बानों समझ कर एक ट्वीट किया यहां तक कि कंगना ने तो दादी को इतना तक्या दिया कि उन्होंने 100 रुपई लेकर प्रदर्शन किया है बस फिर क्या था? कंगना ने यहाँ ट्वीट किया उसके बाद जो कंगना को ट्रोल किया गया ट्विटर पर वो देखने लायक था अब कंगना ने इतनी बड़ी गलती की थी तो जैसे ही उन्हें एहसास हुआ गलती का उन्होंने तुरंट अपना tweet डिलीट कर दिया लेकिन तब तक बहुत देर हो गई थी अब पंजाबी सुपरस्टार दिलजीत दोसांज ने भी कंगना के इस tweet पर जम कर निशाना सा था दिलजीत ने कंगना को लेकर एक tweet कर दिया अब फिर क्या था दिलजीत ने कंगना को लेकर tweet किया और कंगना से पंगा लिया तो पंगा कुईन भी आखिर कैसे चुप बैठती कंगना ने तो दिलजीत को चमचा तक कह डाला बस फिर क्या था कंगना के ट्वीट को देखकर पंजाबी इंडस्ट्री भी दिलजीत के सपोर्ट में आ गई अब एमी वीरक को ही ले लीजे एमी वीरक ने तो ट्वीटर पर दोनों को लेकर एक मज़ेदार वीडियो ही शेयर कर भिया जिससे देखकर आपकी हसी भी नहीं रुकेगी अब जरा इस वीडियो पर नज़र डालिये और साथ ही दोनों पर बन रहे तो आज के लिए चटर पठर और ट्वीटर में इतना ही बाकि देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे टीवी नाइन भारत वर्ष